और मेरा दूसरा एक बैकअप चैनल है कैप्टन साइबर करके तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी तो आप लोग हो सके तो सब्सक्राइब कर सकते हो उन चैनल।
बैकअप चैनल की बात भी कौन कर रहा है, जिसके पहले से चार चार यूट्यूब पे चैनल पड़े हैं, वो बंदा जाके बोल रहा है कि भाई मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मतलब लेजेंड हो यार। और फिर ये लोग क्या करेंगे, फिर अपना एक चैनल बेच देंगे और बहाना क्या बनाएंगे, कोविड का टाइम चल रहा है, I need money.
बात तो ये है कि भाई टेंसेंट किसी को भी अंधा स्ट्राइक मार सकता है, यूट्यूब हो इंस्टाग्राम हो कहीं पे भी अगर आपने पबजी मोबाइल डाल के रखा है तो पहली बात जानना ये ज़रूरी है, जो भी कंटेंट क्रिएटर सारे हैं तो उनको जानना ये है ज़रूरी कि भाई वो अपनी मनमानी नहीं कर सकते और वो मार देंगे स्ट्राइक, तुम कुछ नहीं कर सकते हो। लिटरली कोविड का टाइम चल रहा है, तुम कुछ नहीं कर सकते हो।
हाँ टेंसेंट तो तुम्हारे पप्पा का है, अगर कोविड का टाइम नहीं चल रहा था तुम तो दो चार थप्पड़ मार देते उस बेचारे टेंसेंट वाले को कि तूने मेरे को स्ट्राइक मारी क्यों। मतलब ये कि मेन रीज़न नहीं बताना कि स्ट्राइक क्यों पड़ी है, बस ऑडियंस को मैनिपुलेट करने के लिए कुछ भी बोल देना। अरे चूतिया नंद आदमी, वो टेंसेंट है, वो इतनी बड़ी कंपनी है, वो चाहती है कि लोग उसको प्रमोट करें, तभी तो इतने सारे कंटेंट क्रिएटर्स हैं यूट्यूब पे जो पबजी मोबाइल की वजह से फेमस है और जिनकी वजह से पबजी मोबाइल फेमस है। पबजी मोबाइल चाहता है कि उसका प्रमोशन हो, लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसको डाउनलोड करें, उसमें मनी इन्वेस्ट करें और यूसी खरीदें। पेंचो तुम चौथी फेल हो क्या जो कुछ भी लॉजिक दे देते हो। मैंने वो एक रीज़न ढूंढने के लिए कि इसे कॉपीराइट स्ट्राइक क्यों मिली, उसके लिए इसका पूरा आठ मिनट का वीडियो देखा और ये मेरी ज़िंदगी के सबसे बेकार आठ मिनट थे। मतलब मेरे को सिर्फ वीडियो के एंड में सरदर्द मिला, कोई रीज़न या लॉजिक ऐसा नहीं मिला जिसकी वजह से मुझे पता चल सके कि इसे एक्चुअल में पबजी वालों ने गलत तरीके से स्ट्राइक मारी है। यहाँ पे भैया जी ने एक रीज़न दिया कि इन्होंने जो वीडियो डाली थी जिसमें अपना अकाउंट बेचना चाहते थे पबजी पार्टनर वाला, वो किसी अब्दुल रहमान नाम के बंदे ने उसका स्क्रीनशॉट लिया और उसे शेयर कर दिया, जिसकी वजह से टेंसेंट वालों ने इसे कॉपीराइट स्ट्राइक मार दी। भाई अगर ऐसी है कुछ ऐसा ही कुछ रीज़न होता तो पबजी वाले मान लिया कि तुझे कॉपीराइट स्ट्राइक मारते भी तो उस एक वीडियो पे मारते ना, बाकी जो बीस कॉपीराइट स्ट्राइक है उसका क्या रीज़न था? उसका कोई रीज़न नहीं है। उसका सिर्फ इतना सा रीज़न है कि भाई पबजी वाले मुँह उठा के कहीं भी अंधा स्ट्राइक मार सकते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। इस बंदे की मैं बताता हूँ, ये बंदा बोल रहा था कि इसने वो जो पबजी पार्टनर का टाइटल है वो पैसे के लिए बेचना चाहा क्योंकि इसके पास पैसे नहीं थे, कोविड का टाइम चल रहा है। अब इससे पहले क्लियर कर दो कि ये जॉब वगैरह नहीं करता, समझ रहे हो, ये सिर्फ पबजी मतलब पबजी भूल गया मैं, यूट्यूब से ही इसकी मेन अर्निंग का सोर्स है। अब यूट्यूब पे इसको व्यूज़ नहीं आ रहे थे तो इसने पैसों के लिए उसे बेचना चाहा, चलो मान लिया। लेकिन भैया जी एक बात बताओ, आप जो ये ढाई ढाई तीन तीन लाख की यूसी, डेढ़ लाख सवा लाख की यूसी की क्रेट ओपनिंग करते थे, वो अगर लेजिटिमेट यूसी होती तब तो आपको बहनचोद लखपति होना चाहिए था। क्योंकि आपको एक सीधा सा लॉजिकल बताऊँ मैं यूसी खरीदने का, अगर आपको एक रॉयल पास खरीदना है जो कि 600 यूसी का होता है तो उसके लिए आपको 800 रुपये देने पड़ेंगे। तो अगर ढाई लाख यूसी आपको ख़रीदनी है तो आपको ढाई लाख या सवा दो लाख रुपए तो खर्च करने ही पड़ेंगे। और इससे पहले इसने बहुत क्रेट ओपनिंग की, ऐसा नहीं कि एक दो क्रेट ओपनिंग की, बहुत क्रेट ओपनिंग की। मतलब इस हिसाब से इसने 10-15 लाख रुपए खर्च कर दिए होंगे। और जो बंदा 10-15 लाख रुपए खर्च कर सकता है वो यार अपना अकाउंट एकदम चिंदी से पैसों के लिए अपना अकाउंट बेचेगा। मतलब समझ रहे हो कि एक बंदा जो पहले अमीर था वो अचानक से गरीब हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। इसने जितने भी पैसे खरीदे हैं वो कार्डिंग के थ्रू खरीदे हैं। इसने वीडियो के अंदर एक लॉजिक बताया कि इंडिया के अंदर बैन है इसलिए हम प्ले स्टोर से नहीं खरीद सकते, तो दूसरी कंट्री के बंदे एक्स्ट्रा चार्ज लेके आपको यूसी खरीद के दे सकते हैं। मतलब आपको सीरियसली लगता है जो बंदा कार्डिंग से सारी चीज़ें करता है वो एक्स्ट्रा पे करेगा? मतलब 600 यूसी के 800 रुपये है और दूसरे से ख़रीदोगे तो हम 900 रुपये, तो एक्स्ट्रा चार्ज हो गया। नहीं, इसने जितनी भी चीज़ें की हैं वो सब कार्डिंग के थ्रू की हैं। और आपको एक बंदे का एग्जांपल देता हूँ, गेमिंग गुरु, जो कि आपको टेलीग्राम के थ्रू यूसी दिलाता है, वो बंदा भी कार्डिंग करता है। और ये वो तो अभी कार्डिंग करने लगा है। कार्डिंग के थ्रू ही आपको सस्ती यूसी मिल सकती है, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है जिसमें आपको सस्ती यूसी मिल सके, तो ये आपको समझने की ज़रूरत होगी। इसके अलावा इस बंदे ने सिर्फ कार्डिंग का ही फ्रॉड नहीं किया, इसके अलावा इसने यूट्यूब के थ्रू अपने वीडियो के अंदर सब्सक्राइबर ऐड करवाना, लाइक्स ऐड करवाना, कमेंट्स ऐड करवाना, ये सब भी बहुत एकदम फ्रॉड वेबसाइट से करवाया। आपको अगर इसका पूरा एक वैलिड वीडियो देखना तो हार्डस्कोप के चैनल पे पड़ा है, व्यूज़ वाला, आपको पूरा लफड़ा वहाँ से समझ में आ जाएगा। उसके अलावा इसके चैनल पे मैन स्ट्राइक जो आई है वो कार्डिंग के फ्रॉड की वजह से आई है। इसका सीधा सा यही एक रीज़न है जो मैं आपको बता सकता हूँ। जो ये रीज़न बताने में इसकी फट रही है क्योंकि इससे इसकी सच्चाई बाहर आ जाएगी। तो पिकाचू ऑडियंस आपको समझने की ज़रूरत है, अगर आप समझ जाओगे तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं समझ पाओगे तो भाई आपका कुछ नहीं हो सकता। वीडियो में इतना ही था। जय राम जी की।